नमस्कार साथियों स्वागते आपके अपनी यूटूब चैनल RBSC with HSM में महर्सी द्यानन सरस्वती विश्विद्याले अजमेर की द्वारा पिएचडी एड्मिशन के लिए रिसर्ट्स इलिजिटी टेस्ट RET 2022 के लिए विस्तरित नोटिफिकेशन एवाम ओनलाइन आवेदन के संदर्प में विस्तरित दिशनिर्देश जारी कर दिये गए हैं इस वीडियो के माध्यम से हम नोटिफिकेशन ओडिनेंस एवाम ओनलाइन आवेदन के मार्ग दर्शन के संदर्प में विस्तार पूरूग चर्चा इस वीडियो में करेंगी तथा सभी पहल वो को बारी की से समझने का प्रियास करेंगी सबसे पहले हमें लोगिन होना होगा महरसी दियानन सरस्वती विश्विद्याले अजमीर की ओफिशियल वेबसाइट पर इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में भी उपलब्द करा दिया कया है जैसे ही वेबसाइट पर लोगिन होंगे हमें इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा Research दिएगे सेक्षन पर हमें क्लिक करना होगा क्लिक करते हमारे सामने R.E.T. एक्जाम का लिंक दिखाई देगा दिएगे लिंक पर हम क्लिक करेंगे क्लिक करते हमारे सामने RET exam portal 2022 का लिंक दिखाई देगा RET exam portal 2022 दीगी लिंक पर हमें क्लिक करना होगा क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नया वेपेज ओपन होगा महतपुन दिशा निर्देश विध्यारती परिक्षा आवेदन पत्र भर्निस से पूर निर्देशों को ध्यान पूर्वक पढ़ ले सबसे पहले हम बात करेंगे विगपती के संदर्प में दीगी लिंक पर हम क्लिक करेंगे क्लिक करते हैं हमारे सामने एक पीडी फाइल डाउंडोड होगी इस पीडी फाइल को डाउंडोड करके इस प्रकार आसानी से देखा जा सकता है रिसेर्ट्स इलिविटी टेस्ट और एटी ट्विटी टू रिसेर्ट्स प्रोग्राम पोर पीजडी डिग्री ओडिनेंस बन टू फॉर आवेदन की प्रक्रिया बारह फरवरी 2022 से प्रारम होगी अन्तिम्तिती है 26 फरवरी 2022 एक्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो संभावित एक्जाम 26 मार्च 2022 को होगा अब बात करेंगे हम सीट्स के संदर्प में ओर्डिनेंस स्टेट्मेंट ओफ वेकेंसी आरेटी 2022 दीगे लिंक पर हमें क्लिक करना होगा क्लिक करते हमारे सामने एक पीडी फैल डाउंलोड होगी इस पीडी फैल को डाउंलोड करके इस प्रकार आसानी से देखा जा सकता है ABST की 9 सीट है Business Administration की 3 सीट है Botany की 18 सीट है Chemistry की 39 है Computer Science की 16th Computer Science 16th है Environmental Science की 3 सीट है Food and Nutrition की 7 है Mathematics की 21 है Microbiology की 6 है Physics की 4 है Geology की 4 सीट है इस तने से Geology की 53 सीट है Economics की 12, Geography की 34, History की 13 Political Science की 16, Public Administration की 13 English की 4, Education की 4, Hindi की 12 Sanskrit की 3 सीट है उर्दू की 3 सीट है इस तने से Drawing and Painting की 1 Socialogy की 8, Philosophy की 6 और Music की 4 सीटे निर्धारित की गई है इस तने से 26 Subject के लिए R.E.T. 2022 का आयोजन किया जाएगा अब बात करेंगे हम Ordinance के संदर्प में Ordinance for R.E.T. 2022 दीगे लिंक पर हम क्लिक करेंगी क्लिक करते हमारे सामने एक PD फाइल डाउंलोड होगी इस PD फाइल को डाउंलोड करके इस प्रकार आसन से देखा जा सकता है Man Point जो यहां रखा गया है Examination के संदर्प में इसके बारे में हम चर्चा यहां करेंगे UGC Regulation 2009 पेपर पेटर्न के अगर हम बात करें R.E.T. shell comprise of two papers of 100 marks यहां पर दो पेपर होंगे और प्रतिक जो पेपर होगा वो 100 marks यहां रहेगा The duration of each paper shall be one hour Paper 1st shall be journal paper on teaching and research aptitude and paper 2nd shall be the subject selected by the applicant and applicant who does not appear in paper 1st shall not be allowed to appear in paper 2nd Paper 1st and paper 2nd shall consist of 15 multiple choice cushion Each cushion cell carry two marks and multiple choice question होंगे और प्रतिक जो कुशियन होगा वो इस्पस्ट किया गया है कि paper 1st और paper 2nd का जो syllabus होगा NET, UGC CSR NET चाहो UGC हो, चाहे CSR NET हो, उनका जो paper जो pattern है वही pattern यहां पर भी लागू होगा तो इसके संदार में हमें विशेज ध्यान रखना है previous year के NET और CSR NET या UGC NET के जो papers हैं उनका आप अउलोकन अवशे करें इसी दिन से राजस्तान यूणिश्टी ने वर्तमान में PhD के लिए MPET 2019 और 2022 का आउजन किया गया तो उस paper का भी हम अउलोकन आसानी से कर सकते हैं Making response for question papers the candidate will have to mark The response for questions of paper first, paper second on the optical mark reader OMR sheet provide along with test booklet तो यह OMR sheet bested जो है exam लिया जाएगा तो यहां जो main points रखा गया है paper first and paper second के संदार में 100 marks है Paper first 50 multiple choice question, paper second 50 multiple choice question, प्रती question 2 marks का रहेगा negative marking नहीं रहेगी syllabus की बात करें तो CSR और UGC NET का जो syllabus है वो ही syllabus यहां पर लागू होगा Exemption केटेग्रियां दे रखी है NET, SLEET, GET ANY OTHER Junior Research Fellowship Legibility Examination Conducted by a National Agency or is a Teacher Fellowship Holder has qualified MFIL program H per UGC Regulation 2029 तो इसके संदार में यहां जानकरी दी गई है तो इसका अलोका नहीं यहां आसानी से कर सकते हैं MSC के अंदर 50% SCST जो reservation category है और other जो category है जिसमें journal है उनमें 55% MSC यानि master जो degree होनी चाहिए इसमें आविदान कर सकते हैं तो इसका अलोका नहीं यहां आसानी से कर सकते हैं तो exemption जो category है उसका भी यहां विशेज जहां रखना होगा एक्जाम नहीं देना होगा अब बात करेंगे हम registration for RET 2022 के संदार में और application for RET 2022 के संदार में और application for RET 2022 reprint के संदार में registration करने के लिए हमें दिये के link पर click करना होगा click करते हमारे सामने stay first open हो जाएगी application for आवेधन पत्र आवेधन पत्र साबधानी पूरवक फिल करें यहां पर candidate का नाम लिखना होगा as per 10th marks it father's name लिखना होगा do b select करनी होगी जिसमें सबसे पहले day, month और इसके परशाद year इसके परशाद mobile number category select करेंगे इसके परशाद exemption from exam तो यहां पर हम yes और no कब करेंगे जब यहां जो line लिखी गई है यदि आपने UGC CSIR NET, GRF, UGC CSIR NET, Slate, State, Gate, Permanent Faculty, Government College या University तो यह इसपश्ट किया गया है तो permanent faculty कौन से होनी चीए या तो आप Government College में अध्यापन कारे करा रहे हो या University में आप अध्यापन कारे करवा रहे हो MPHL passed as per UGC Regulation 2009 के नुसार में से कुछ भी कर रखा है तो आप exempt from exam तो यहाँ पर exam में आपको चूट मिलेगी या आपको exam नहीं देना पड़ेगा तो अगर आपके पास UGC या CSIR NET है GRF है, UGC, CSIR NET है, SLETE है, SET है, GATE है, Permanent Faculty आप Government College में है या University में है MPHL है, passed as per UGC Regulation 2009 के नुसार तो आप आवेदन कर सकते हैं इसके अंदर और आवेदन करने के बाद आपको जो exam है उस exam आपको नहीं देना होका आपको जो छूट दे जाएगी, इसके अलावा जिनके पास ये संबंदी जो चीजे नहीं है उन्हें फिलाल exam देना होगा तो यहाँ पर आप exemption में लिखें, अगर आपके पास ये qualification है तो आप yes करें, अगर नहीं है तो आप no करें तो इस तरह से आप इसमें जो registration के लिए step first में आविदन कर सकते हैं, आगे की process करने के लिए next पर हमें क्लिक करना होगा इसी तरह से हम बात करेंगे, application for RAT 2022 के संदर्प में, यहाँ पर चाला number फिल करेंगे, do भी select करेंगे और next पर क्लिक करके हम, जो है application form फिल कर सकते हैं इसी तरह से reprint application form का हम reprint ले सकते हैं, यहाँ पर हमें चाला number फिल करना होगा, mother name फिल करना होगा, जनम जिथी select करने होगी, proceed पर क्लिक करके हम reprint आसानी से ले सकते हैं तो आशा करूँगा कि जानकारी आप लोगों के लिए काफ यूपयोगी एवां महत्वपुन रहेगी किसी भी प्रशन की स्तती में इस वीडियो के comment box में अपना प्रशन आवशे रखें, इस चैनल के माध्यम से आपके हर संभव प्रशन का उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ तब तक बने रहे RBC विताचसम के साथ जय हिंद, जय भारत